जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल MI education में। आज हम आपको बाल manovigyan यानी CDP का कुछ क्वेश्चंस कराएंगे जो कि बहुत ही अच्छे और चुनिंदा क्वेश्चन है। इन क्वेश्चनों को आइए देखते हैं कैसे और क्या क्या है। बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है, आइए देखते हैं ध्यान से। कहा है पहला क्वेश्चन जो हमारा सबसे पहले है कि परीक्षा समीप आने पर पाठ्यक्रम पूरा न होने की दशा में अध्यापक को चाहिए। देखिए, जब परीक्षा समीप आती है तो यदि पाठ्यक्रम पूरा नहीं है उस दशा में अध्यापक को क्या करना चाहिए, तो बालक के प्रति तो क्या दिया है पहला ऑप्शन जो हमारा है कि छात्रों को स्वयं पाठ्यक्रम पूरा करने को कहें। पहला ऑप्शन है कि छात्रों को स्वयं पाठ्यक्रम पूरा करने को कहे। दूसरा ऑप्शन कह रहा है कुछ चुनिंदा प्रश्नों को करवा दें। और तीसरा कह रहा है घर बुलाकर पाठ्यक्रम को पूरा कराएं। ये भी नहीं हो सकता है। कुछ प्रश्न यदि हम करवा दें तब भी हमारा काम नहीं चलेगा। कहता है कि अतिरिक्त समय देकर पाठ्यक्रम को पूरा करवा दें। ये ऑप्शन हमारा सही है कि हम क्या करेंगे कि बच्चों को अतिरिक्त समय देकर, क्या समय देकर, अतिरिक्त यानी कि एक्स्ट्रा समय देकर उनके कार्यक्रम को क्या करते हैं दोस्तों, पूरा करवाते हैं। अब अगला कह रहा है कि कक्षा में अध्यापक को अधिकाधिक प्रश्न पूछे जाने क्यों चाहिए। ठीक है, क्यों पूछने चाहिए, यानी कक्षा में अध्यापक अधिक से अधिक प्रश्न क्यों पूछे। पहला है प्रधानाचार्य संपन्न होते हैं। दूसरा, कक्ष कक्ष में अनुशासन रहता है, कक्षा कक्ष में अनुशासन रहता है। तीसरा है छात्रों को अभिव्यक्ति का अवसर मिलता है। और चौथा, शिक्षक को अभिव्यक्ति का अवसर मिलता है। तो ये बताइए कि यदि हम कक्षा में अधिक से अधिक प्रश्न को पूछते हैं तो सबसे ज़्यादा जो हमारा चांसेस आता है दोस्तों वो ये आता है कि छात्रों को अधिक से अधिक क्या मिलता है, अभिव्यक्ति का अवसर मिलता है। तो छात्रों को कौन सा अवसर प्रदान होता है, अभिव्यक्ति का। तो हमारा ऑप्शन किसके साथ चला जाएगा, ऑप्शन नंबर सी के साथ दोस्तों। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा इसमें सही होगा। अगला क्वेश्चन है हिंदी अक्षरों को बालक किस आयु में पहचानने लगता है। देखिए, पहली बात है कि हिंदी के अक्षर बालक किस आयु में पहचानने लगेगा। जैसे कि हमने लिख दिया अ प्लस न और द, ठीक है, तो इसको मिला के हमारा क्या हो जाएगा, आनंद। आनंद बने, आनंद बनेगा। तो बच्चा हमारा कब ये चीज सीखने लगेगा, तो कम से कम जब सीखता है बच्चा तो उसकी एज क्या होती है, 5 साल। एनसीईआरटी पैटर्न के हिसाब से हमारी एज इसकी क्या होती है, 5 साल मानी जाती है। वैसे तो आज के समय में लोग 2 ही साल, 2.5-3 साल के बच्चों को कुछ ना कुछ सिखा दे रहे हैं, लेकिन बच्चा जो है क्रम से अगर सीखना चाहे तो 5 साल की एज में ही अक्षरों को क्या करता है दोस्तों, पहचानना शुरू करता है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन कहता है कि पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार संवेगात्मक अवस्था होती है। जिन पियाजे के अनुसार, किसके अनुसार? जिन पियाजे के अनुसार कि संवेगात्मक अवस्था कौन कौन सी होती है, तो जिन पियाजे महोदय के अनुसार जो हमारी संवेगात्मक अवस्था होती है वो होती है संवेगात्मक अवस्था। यदि हम संवेगात्मक अवस्था की बात करें दोस्तों, तो जीन पियाजे महोदय के अनुसार संवेगात्मक अवस्था जो हमारी होगी, ठीक है, तो जीन पियाजे महोदय के अनुसार जो हमारी संवेगात्मक अवस्था होगी, संवेगात्मक अवस्था, ये हमारी संवेगात्मक अवस्था जो होगी ये होगी जन्म से 2 वर्ष के लिए। ठीक है, जन्म से 2 वर्ष की जो अवस्था होती है इसे संवेगात्मक अवस्था कहते हैं। आइए इसके आगे चलते हैं। देखिए कहता है कि तनाव और क्रोध की अवस्था। देखिए तनाव और क्रोध की जो अवस्था होती है ये बड़ी ही बेचैन होती है और बड़ी ही उत्पाती होती है। पहला कह रहा है कि शैशवावस्था जो होती है, क्या शैशवावस्था तनाव और क्रोध की होती है? नहीं। बाल्यावस्था होती है? ये भी नहीं। वृद्धावस्था होती है? ये भी नहीं। कौन सी अवस्था होती है दोस्तों? तो किशोरावस्था। किशोरावस्था ऐसी अवस्था है जो सबसे अधिक तनाव और क्या होता है इसमें क्रोध उत्पन्न होता है कि हर एक बात पे आपको गुस्सा आता है, दिमाग का प्रेशर बहुत तनाव में होता है। वो कौन सी अवस्था है दोस्तों? तो वो अवस्था है हमारी किशोरावस्था। अब अगला क्वेश्चन हमारा है, उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्वों में परिवर्तन समझने लगता है। उत्तर बाल्यावस्था यानी जो हमारी उत्तर बाल्यावस्था है इसमें बालक जो हमारे किस भौतिक तत्वों के बारे में समझने लगता है। तो पहला है, क्या द्रव्यमान के बारे में केवल समझता है, या द्रव्यमान और संख्या के बारे में समझता है, या फिर संख्या। देखिए इसमें ऑप्शन ये नहीं होगा कि केवल एक चीज़ के बारे में बच्चा समझता है। बच्चा समझता है तो बच्चा द्रव्यमान के बारे में भी समझता है, बच्चा क्षेत्र के बारे में भी समझता है, और बच्चा हमारी संख्या के बारे में भी समझता है। तो इसका आंसर हमारा जो जाएगा दोस्तों, ये आंसर डी के साथ जाएगा और इसका क्या होगा, डी आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन कहता है कि बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जाता है। बच्चा का यदि संज्ञानात्मक विकास है तो उसके सबसे अच्छे तरीके से उसे कहाँ पे परिभाषित किया जाएगा। तो सबसे पहला ऑप्शन हमारा आता है दोस्तों, पहला ऑप्शन जो कि है खेल के मैदान में नहीं, ठीक है, ग्रह में ये भी नहीं होगा, ठीक है, ऑडिटोरियम में ये भी नहीं होगा, तो किस में होगा?
विद्यालयों कक्षा में बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से परिभाषित किया जा सकता है। ठीक है, तो हम अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो देखिए क्या है, खेलों के माध्यम से बालक को कौन सा गुण विकसित होता है। अब ये बताइए, खेल है, यदि खेल है और उस खेल के माध्यम से बच्चे में हमारे कौन सा गुण विकसित होता है, तो का, नैतिकता का, व्यावसायिकता का और भौतिकता का। तो समाज में जो यदि खेल के माध्यम से बात करें तो हमारा जो ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर क्या होगा, ये सही होगा कि सामाजिकता, यानी किसका, सामाजिकता का। अगला क्वेश्चन जो आता है, अगले क्वेश्चन में देखते हैं दोस्तों। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बच्चे के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम कितने वर्ष के बच्चे के लिए लागू किया गया है। तो देखिए बच्चे के लिए जो निःशुल्क शिक्षा की बात की जाए तो आर्टिकल 21A में है। आर्टिकल किसमें है, 21A में। 21A में कहा गया है कि 6 से लेके 14 वर्ष के बच्चे के लिए निःशुल्क शिक्षा दी जाए। तो किसमें होगा दोस्तों, आर्टिकल ए में। आर्टिकल ए में क्या है, 6 से लेके 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाए। अब अगला क्वेश्चन हमारा जो है, अगला क्या है, बाल केंद्रित शिक्षा की अवधारणा manovigyan के किस संप्रदाय ने दी है। तो क्या गेस्टाल्टवाद ने दिया है, या संरचनावाद ने दिया है, मनोविश्लेषणवाद ने दिया है, या व्यवहारवाद ने दिया है। तो दोस्तों कहा गया है कि बाल केंद्रित शिक्षा जो है ये manovigyan विश्लेषण है। कौन सा है, manovigyan विश्लेषण है, जिसमें बच्चे के मन के यानी मस्तिष्क के बारे में बताया जाता है, वो हुआ हमारा manovigyan विश्लेषण। अगला है समाज। समाज की उन्नति का मूल है, ठीक है, कि समाज जो है, इस समाज की उन्नति का मूल क्या है। तो समाज की उन्नति का मूल है बाल बाल बालिका शिक्षक एक समान हो, यानी बालक और बालिका का शिक्षा जो होती है उसके स्तर को एक समान किया जाए। ठीक है, बालिका शिक्षा को कम महत्व मिले ये तो हो ही नहीं सकता कि यदि बालक को अधिक शिक्षा मिले और बालिका को कम मिले, ये भी नहीं हो सकता। बालिका शिक्षा पे अलग विद्यालय हो, ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि बालिकाओं के लिए अलग विद्यालय हो तभी हमारी समाज की उन्नति होती है, ऐसा नहीं है। केवल महिलाओं के लिए जिस पे निगेटिव ऑप्शन आ जाए वो तो हो ही नहीं सकता दोस्तों। क्यों? क्योंकि हमारा जो क्वेश्चन कह रहा है वो पॉजिटिव है और निगेटिव शब्द तो हो ही नहीं सकता। तो हमारा ऑप्शन क्या होगा दोस्तों, ए, ऑप्शन नंबर ए सही होगा कि बाल और बालिकाओं यानी बालक और बालिकाओं को एक समान शिक्षा दी जाए, यही हमारा ऑप्शन इसमें सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कहता है कि साइकिल चलाने वाला स्कूटर चलाना सीख लेता है, यह है। देखिए जब इसका मतलब क्या है बस ये समझ लीजिए, आप इस क्वेश्चन को हल कर लेंगे। कहने का मतलब यह है कि एक दिशा में सीखा हुआ ज्ञान जब दूसरी दिशा में हमारा सहायता प्रदान करता है, सहायक होता है, यानी कि वो ज्ञान क्या होता है, धनात्मक कहा जाता है। तो उसे क्या कहते हैं हम कि उस ज्ञान से हमें जो लाभ मिले, क्या मिले उस ज्ञान से, लाभ मिले। यानी एक दिशा में सीखा हुआ ज्ञान हम दूसरी दिशा में लगा दें जिससे कि हमें लाभ प्रदान हो, वो हमारा धनात्मक होता है। तो इस ऑप्शन का क्वेश्चन का ऑप्शन होगा, उत्तर होगा जो वो होगा क्या, धनात्मक। क्यों? क्योंकि यदि हम साइकिल चलाना जानते हैं और मोटरसाइकिल चलाने लगे तो हमें साइकिल चलाने वाला ज्ञान मोटरसाइकिल चलाने वाले समय में क्या होगा, लाभकारी होगा। क्यों? क्योंकि हमें कैसे हैंडल चलाना है, कैसे हमें उसे बैलेंस करना है, ये चीज़ हमें साइकिल चलाते समय सीख जाते हैं। तो गाड़ी चलाते समय यानी कि दो पहिए की गाड़ी चलाते समय साइकिल वाला ज्ञान हमें क्या करेगा बच्चों, बहुत ही सहायक होता है। अगला कह रहा है कि राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्था स्थित है। तो यदि राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्था की बात करें तो वो संस्था हमारी हैदराबाद में स्थित है दोस्तों। कहाँ पे स्थित है? हैदराबाद में। राष्ट्रीय संस्था जो हमारी विकलांग वाली है वो हैदराबाद में स्थित है। बात करें डी इनेमिया, ठीक है, डी इनेमा की बात करें तो डी इनेमा की रचना जो है उन्होंने किसने की थी? तो डी इनेमा की रचना जो की है वो है अरस्तु। अरस्तु जो है डी इनेमा के लेखक हैं, इसके रचनाकार हैं अरस्तु। दूसरा ऑप्शन, जन्म के समय शिशु में कितनी हड्डियां होती हैं? तो जन्म के समय यानी जब बच्चा पैदा होता है तो बच्चे में कितनी हड्डियां होती हैं? तो जब बच्चा पैदा होता है तो बच्चे में 270 या 300 हड्डियां पाई जाती हैं। ठीक है दोस्तों, कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? या तो 270 होगी या तो 300 हड्डियां पाई जाती हैं। हमें ऑप्शन में दोनों में से जो मिलेगा उसे हम मार देते हैं। ठीक है, या 270 या 300। ठीक है, तो 320 यदि मिलता है तो इसको नहीं लगाएंगे, कदापि नहीं लगाएंगे, ना ही 270 ना ही 206। ठीक है, क्योंकि ये जन्म के समय शिशु की बात किया है कि जब बच्चा पैदा हो रहा है उस समय तो बच्चे के शरीर में या तो 270 हड्डियां या 300 हड्डियां पाई। अगला क्वेश्चन है कि बालक अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है। वाह, कितनी अच्छी बात कही है कि बच्चा जो है, प्रत्येक बच्चा अपनी माँ को कब पहचाना, किस आयु में पहचानना शुरू कर देता है। क्या जब बच्चा 6 महीने का होता है तब वो अपनी माँ को पहचानता है? ऐसा नहीं होता है। क्या बच्चा 8 महीने का होता है तब पहचानता है? नहीं।
9 महीने का होता है तब पहचानता है, नहीं, बच्चा 2 से 3 महीने में अपनी माँ को पहचानना शुरू कर देता है। कितने महीने की आयु में? 2 से 3 महीने की आयु में, अर्थात 3 महीने की आयु में बच्चा अपनी माँ को क्या कर देगा दोस्तों? पहचानना शुरू कर देगा। अगला क्वेश्चन जो हमारा है, लंबे और कठिन शब्दों का उच्चारण करने के लिए आप क्या करेंगे? अधिक कठिन शब्द है तो उसका उच्चारण हम कैसे करेंगे? देखिए, ऐसे शब्द बार बार बुलवाए जाते हैं, नहीं, ऐसे शब्द बार बार बुलवाए जाते हैं। ऐसे शब्दों को खंडों में बांटकर बुलाया जाए, यानी अलग अलग टुकड़ों में करके बुलवाया जाए। मिलते जुलते उच्चारण वाले शब्दों को बुलवाया जाए, ए और बी। देखिए, इसमें जो हमारा ऑप्शन सही होगा यदि अगर एनसीईआरटी की तरह से देखा जाए, क्योंकि ये क्वेश्चन ctet के एग्जाम में कई बार पूछा है और इस क्वेश्चन का उत्तर ctet के एग्जाम के अनुसार ऑप्शन नंबर बी को माना जाता है। आप ctet का कहना है कि जो क्वेश्चन हमारा है इसमें कि शब्दों को अलग अलग खंडों में, यानी अलग अलग खंड शब्दों में बांट के उनको क्या किया जाए, हम बुलवा सकें, इसको वो सही मानता है। नहीं तो मानने के लिए हम ए और बी दोनों सही मान सकते हैं, लेकिन हमारा यहाँ पे ऑप्शन जो जाएगा दोस्तों वो ऑप्शन जाएगा, यहाँ पे जो ऑप्शन जाएगा वो ऑप्शन बी के साथ जाएगा कि शब्दों को खंडों में बांटकर क्या करें, बुलाएं। अगला क्वेश्चन आता है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार। देखिए फिर दोबारा क्वेश्चन, एक नया क्वेश्चन और जबरदस्त क्वेश्चन कह रहा है जब बच्चा पैदा होता है उस समय उसके मस्तिष्क का भार, तो उसके मस्तिष्क का भार होता है दोस्तों 350 ग्राम। कितना ग्राम? 350 ग्राम। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसके मस्तिष्क का भार 350 ग्राम होता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है, अगला क्वेश्चन जो हमारा है इसमें क्या है, अध्यापक छात्रों के व्यक्तिगत विभेद प्रकार सर्वोत्तम ढंग से जान सकता है। क्या कह रहा है कि अध्यापक जो है बालकों के जो व्यक्तिगत विभेद है, यानी उनके अंतर का विभेद, यानी कि बातचीत कैसे जान सकता है। पहला, निबंध लिखवा के, वाद विवाद प्रतियोगिता से, या फिर प्रशिक्षण से, परीक्षा परिणाम से। तो मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण से ही हम उनके बातों को और विचारों को क्या कर सकते हैं सर, समझ सकते हैं। बच्चों के जो वाद विवाद करने की प्रक्रिया है उसमें हम मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण यदि करते हैं तो उनकी भाषाओं को क्या करेंगे, समझ सकते हैं, उनके कहने का कथन क्या है ये हम जान सकते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कल्पना जगत में विचार होता है, ठीक है, तो कल्पना के जगत में किस अवस्था में विचार किया जाता है, मतलब वो कौन सी अवस्था है जिसमें हम लोग कल्पना करना शुरू कर देते हैं। क्या वो शैशवावस्था है, किशोरावस्था या बाल्यावस्था? देखिए शैशवावस्था व किशोरावस्था दोनों अवस्थाएं ऐसी होती हैं जिनमें कल्पना जगत का विचार क्या हो जाता है, उत्पन्न हो जाता है। किशोरावस्था, किशोरा व शैशवावस्था, ये दोनों अवस्थाओं में कल्पना जगत यानी कि किसी भी चीज़ की कल्पना करने का क्षमता हमारे शरीर में क्या होती है, उत्पन्न हो जाती है। अगला क्या कह रहा है कि देखिए, बालक मुख्य मुख्य रंगों की पहचान किस आयु में करता है? तो दोस्तों बालक का जो है रंगों की पहचान करना वो 5 वर्ष की आयु में बच्चा जो है बालक क्या करता है, रंगों की पहचान करना शुरू करता है। मुख्य रंग जैसे कुछ लाल, पीला, नीला, जो रंग हमें हमेशा देखने को मिल जाता है, तो उन रंगों की पहचान बालक धीरे धीरे 5 वर्ष की आयु में करना प्रारंभ कर देता है। अगला है शिक्षा manovigyan के मुख्य तत्व क्या है। देखिए शिक्षा manovigyan का मुख्य तत्व क्या है? पहला है शिक्षार्थी, शिक्षार्थी होगा तभी तो शिक्षा दी जाएगी। दूसरा है सीखने की प्रक्रिया होनी चाहिए, अगर सीखने वाला नहीं होगा तो शिक्षा देगी नहीं जाएगी। अध्यापक, यदि अध्यापक है नहीं तो शिक्षा देगा कौन? ठीक है, तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर हमारा जाएगा डी ऑप्शन। ठीक है, तो कि सभी इसमें सभी सही है। अगला क्वेश्चन आता है कि सर्वप्रथम manovigyan को किस विषय के अध्ययनकर्ता के रूप में स्वीकार किया गया? तो यदि बात करें कि सर्वप्रथम manovigyan की, सर्वप्रथम manovigyan को जो है अध्ययनकर्ता तो आत्मा का manovigyan माना गया था। किसका manovigyan माना गया था? आत्मा का manovigyan माना गया था। सबसे पहले manovigyan को आत्मा का manovigyan माना गया था। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन त्रिकोणीय भाग नहीं है? यहाँ पे ऑप्शन ये देखना है कि त्रिकोणीय भाग नहीं है, ये नहीं कह रहा है कि त्रिकोणीय भाग है, त्रिकोणीय भाग नहीं है। तो शैक्षिक उद्देश्य, यानी शैक्षिक उद्देश्य जो है ये हमारा त्रिकोणीय भाग है कि नहीं है, इसमें नहीं पूछा है तो हम नहीं देखेंगे। ठीक है, तो ये है ठीक, लेकिन ये होगा ही नहीं क्योंकि यहाँ पे नहीं शब्द का प्रयोग किया गया है। फिर है मूल्यांकन, मूल्यांकन भी त्रिकोणीय भाग होता है। और शिक्षण अनुभव, शिक्षण अनुभव जो है ये हमारा नहीं होता है। ठीक है, मूल्यांकन, त्रिकोणीय भाग का मूल्यांकन शिक्षण अनुभव नहीं होता है, इसलिए ये क्वेश्चन जो हमारा जाएगा ये किसमें जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ। इसका ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? अब इसमें कह रहा है कि ये जो कथन दिया गया है इसमें क्या सत्य है क्या असत्य है। तो आइए देखते हैं। लड़के अधिक बुद्धिमान होते हैं, ये कोई ज़रूरी तो है नहीं कि लड़के ही बुद्धिमान होते हैं। ठीक है, लड़कियां अधिक बुद्धिमान होती हैं, ये भी नहीं हो सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन जो हमारा कहता है समानता लड़के लड़कियों से अधिक बुद्धिमान होते हैं, क्या ये सत्य है? तो ये भी सत्य नहीं है कि क्या समानता लड़के लड़कियों से अधिक बुद्धिमान होते हैं, ये भी तथ्य सत्य नहीं है। तो सत्य क्या है? सत्य यह है कि बुद्धि का लिंग से कोई संबंध नहीं होता है। बुद्धि का जो है लिंग से कोई संबंध नहीं होता है कि वो स्त्री है या पुरुष है, कोई भी लिंग हो उससे बुद्धि से मतलब नहीं होता है, तो बुद्धि का लिंग से संबंध नहीं है। अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है जो निम्नलिखित में से कौन सी समस्या शिक्षा manovigyan के क्षेत्र में आती है? वो कौन सी समस्या है जो शिक्षा manovigyan के क्षेत्र में आती है? तो पहला क्या है? शिक्षकों की अनुपस्थिति, विद्यालयों में बच्चों का कम नामांकन, शिक्षा का गिरता हुआ स्तर, शैक्षणिक पिछड़ापन। ठीक है, तो इसका क्या होगा? शैक्षणिक पिछड़ापन, यानी कि शिक्षा कम है। ठीक है, कम शिक्षा, कम शिक्षित लोग हैं जो कि अभी शिक्षा के क्षेत्र में पीछे हैं, तो शैक्षणिक पिछड़ापन इसका होगा। अगला क्वेश्चन आता है जो कह रहा है कि देखिए आगे वाले में है डिसलेक्सिया संबंधित है, यानी डिसलेक्सिया रोग किस विकार से संबंधित है? तो डिसलेक्सिया की बात करें, डिसलेक्सिया डिस्कैलकुलिया, तो पठन विकार से संबंधित है। क्या किससे है डिसलेक्सिया? पठन विभाग से है। क्या मानसिक विकास से है? नहीं। क्या गणितीय विकार है? ये भी नहीं होगा। व्यवहारिक संबंधित विकार, ये भी नहीं होगा। तो कौन होगा? ऑप्शन नंबर हमारा सी सही होगा। कौन सा सही होगा? सही, पठन विकार से संबंधित है। अगला क्वेश्चन क्या है कि किस अवस्था में विचारों में परिपक्वता आ जाती है? वो कौन सी अवस्था है जिसमें मनुष्य के विचार में परिपक्वता यानी कि सोचने की क्षमता अधिक विकसित हो जाती है? तो क्या शैशवावस्था में? नहीं। बाल्यावस्था में? नहीं। किसमें आ जाती है? किशोरावस्था में बालक अपनी गलतियों को और गतिविधियों को सोचने और तर्क करने की क्षमता जो होती है उसके अंदर विकसित हो जाती है। दोस्तों जो किशोरावस्था होती है ये बहुत ही उथल पुथल की अवस्था होती है। इसमें जो है बच्चे जो है अपने तार्किक शक्ति का और सोचने की क्षमता इसमें क्या हो जाती है, पूर्ण रूप से विकसित हो जाती है। तो इसके आगे अब नहीं है। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हो सके तो दोस्तों को शेयर भी करें। और हम आपसे मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।